आज की यह video BA fourth semester sociology यानी कि समाजशास्त्र की महासंग्राम होने वाली जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में सोशोलॉजी की लगी है और वो बीए फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट है तो उनको वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना चाहिए। काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी इस वीडियो से, क्योंकि जो प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं वो लगभग लगभग इसी वीडियो से आने वाले हैं। और साथ साथ में मैं आपको ये भी बता दूँ, इस वीडियो में क्वेश्चन और उसके उत्तर, मतलब कि क्वेश्चन एंड आंसर दोनों इंक्लूडेड है, प्रश्न भी हैं, उसका उत्तर है, ताकि आपको इधर उधर भटकने की आवश्यकता ना पड़े। बस वीडियो देख लीजिए, यही मात्र आपको हेल्प मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। कंप्लीट वीडियो को देखेंगे, एक भी क्वेश्चन मिस मत करिएगा। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर वीडियो पूरी देख लेंगे, जो जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ उसका उत्तर अच्छे से तैयार कर लेंगे, अरे कोई फ़ायदा नहीं जो आपको फेल कर दे। ठीक है, चलिए आ जाएंगे। बी आपका द्वितीय वर्ष है, ठीक है, वर्ष आपका द्वितीय यानी कि सेकेंड ईयर है, और सेमेस्टर आपका फोर्थ है यानी कि चतुर्थ सेमेस्टर है। प्रश्न पत्र आपका है भारत में सामाजिक समस्याएं एवं विकास के मुद्दे। सब्जेक्ट आप लोग जानते हैं समाजशास्त्र यानी कि सोशोलॉजी है। आते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। आज की इस वीडियो को जो पहला प्रश्न मैंने रखा वो रखा है भैया दहेज एक सामाजिक समस्या है, स्पष्ट कीजिए। तो आप सभी को मालूम है कि जो दहेज है, जब कोई भी घर का इंसान या फिर परिवार कोई भी अपनी बेटी को, अपनी बहन को, ठीक है, अपने घर से मतलब कि विदा करता है, मतलब शादी कर देता है, ठीक है, तो जब शादी हो जाती है तो आप सभी को मालूम जब विदाई होती है तो उसके साथ बहुत सारी चीज़ें, बेड, अलमारी, फ्रिज, कूलर, एसी, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें जो दी जाती हैं, ठीक है, तो वो क्या है, वो दहेज है। तो दहेज एक सामाजिक समस्या है, यानी कि जो जिस भी समाज में आप रहते हैं, जिस भी सोसाइटी में रहते हैं, उसकी एक समस्या है। तो इसके बारे में स्पष्ट करना है, जानकारी देना है। चलिए हम आपको बता रहे हैं, उत्तर लिखना है कि दहेज एक सामाजिक बुराई यानी कि सामाजिक समस्या है, जिसके कारण समाज में महिलाओं के प्रति अकल्पनीय यातनाएं और अपराध उत्पन्न हुए हैं तथा भारतीय वैवाहिक व्यवस्था प्रदूषित हुई है। किस वजह से? सिर्फ और सिर्फ दहेज की वजह से। ठीक है, दहेज शादी के समय दुल्हन के ससुराल वालों को लड़की के परिवार द्वारा नगद या वस्तु के रूप में दिया जाने वाला भुगतान। तो वस्तु में तो मान लीजिए कि भाई मैंने आपको बता दिया बेड, कूलर, फ्रिज, एसी, ठीक है, ठीक है, और अलमारी, श्रृंगारदानी प्लस, ठीक है, और आपका आ जाता है, ठीक है, वॉशिंग मशीन आ जाती है, ठीक है, सिलाई मशीन आ जाती है, बहुत सारी चीज़ें देती है। और नकदी मतलब कुछ जब शायद आप लोग जहाँ पे वो रहते होंगे, तिलक, तिलक होता है शादी से पहले, तो उसमें जो लोग देते हैं, बाइक देते हैं, कार देते हैं, दो चार लाख रुपए जितना भी होता है वो देते हैं, ठीक है। तो ये सब क्या है, एक तरीके से एक दहेज है, ठीक है। और ये जो है वो लड़की पक्ष की ओर से लड़के पक्ष की ओर को दिया जाता है, मतलब कि लड़की पक्ष से लड़की पक्ष से लड़के पक्ष को दिया जाता है, ठीक है, तो लड़की वाले लड़कों को देते हैं। तो ये भुगतान का है एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं, और ये बहुत बड़ी समस्या है। और इस वजह से लोग बेटियों को गलत निगाह से देखते हैं, या फिर अपने घर में अगर किसी घर में लड़की हो जाती है, सभी लोग को तो नहीं कहेंगे, लेकिन वो लोग समझते हैं कि हमारे घर में एक समस्या जन्म ले ली है। तो इस प्रकार बहुत बड़ी ए, हमारे समाज में समस्या है। तो इस प्रकार लिखेंगे कि दहेज एक सामाजिक बुराई है जिसके कारण समाज में महिलाओं के प्रति अकल्पनीय, जिनकी कल्पना नहीं की जा सकती, उस प्रकार के लोग ये बातें करते हैं और उस तरह सोचते हैं और अपराध सोचते हैं कि कहीं ना कहीं से अपराध हो जाएगा, कोई ना कोई अपराधी, मतलब कि लड़कियों का आप लोग बहुत लोग गलत नज़रिए से भी देखते हैं, ठीक है। और यही दहेज प्रथा की वजह से जो भारत की जो विवाह जो होता है ये प्रदूषित हो चुकी है सिर्फ दहेज की वजह से, ठीक है, क्योंकि हर जो भी फैमिली में शादी होती है उसमें दहेज ज़रूर दिया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे और इसी वजह से हर इंसान को देना पड़ता है, कंपटीशन का मामला है, वो कहते हैं कि उनको मिला था तो हमको भी मिलना चाहिए, ठीक है, डिमांड होती है। तो इसके बारे में आप जितना भी लिख सकते हैं लिख सकते हैं और बहुत ही आप डिटेल में लिख सकते हैं। इसको लिखने बैठेंगे तो शब्द ही नहीं कम पड़ेंगे, आप भले ही लिखना बंद कर देंगे लेकिन शब्द नहीं कम पड़ेंगे और ये पॉपुलर क्वेश्चन आएगा भी। अगला कि घरेलू हिंसा का क्या अर्थ है, इसके बारे में जानते हैं। तो सिंपल सा परिचय लिखेंगे, किसी भी घरेलू संबंध या नातेदारी में किसी प्रकार का व्यवहार, आचरण या बर्ताव जिससे आपके स्वास्थ्य, सुरक्षा, जीवन या किसी अंग को कोई क्षति पहुंचती है या मानसिक या शारीरिक हानि होती है तो उसे घरेलू हिंसा कहा जाता है। यानी कि आपकी रिश्तेदारी, आपके नातेदारी, आपके जो पारिवारिक जो संबंध होता है उसमें किसी भी प्रकार का जो गलत व्यवहार किया जाता है या गलत आचरण के साथ आपको ठेस पहुंचाई जाती है, ठीक है, या फिर आपके स्वास्थ्य संबंधी कोई खिलवाड़ किया जाता है, ठीक है, या फिर आपको मारा जाता है, पीटा जाता है, या फिर आपको, ठीक है, गोली मार दी जाती है, या फिर आपको किसी चीज़ पे कट कर दिया जाता है, ठीक है, या फिर आपको कुल मिला के आपको हानि पहुंचती है आपके शरीर को, ठीक है, तो उस चीज़ को हम कहेंगे घरेलू हिंसा। और ये जो आप लोग देखते होंगे कि बहुत सारी लड़कियां ऐसी हैं जब उनकी शादी होती है तो जिस घर में जाती है तो उनको उस जिस भी घर में जाती हैं तो होता ये है कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जहाँ पर जाती हैं लड़कियाँ, मतलब ब्याह हो जाता है तो, तो वो लोग क्या होते हैं दहेज से संतुष्ट नहीं होते, तो उनको लड़कियों को एक टारगेट बना लेते हैं, ठीक है, और उनको ठीक है प्रताड़ित कर, मतलब कि उनको परेशान करते हैं, प्रताड़ित करते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, परेशान करते हैं और ठीक है, प्रताड़ित करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, घरेलू हिंसा है। अगला है कि विवाह विच्छेद किसे कहते हैं, जिसको आप लोग हिंदी में जानते हैं किसके नाम से, लगाव, ठीक है। तो विवाह विच्छेद कैसे होता है इसके बारे में जानते हैं। ये क्वेश्चन आता है, विवाह मतलब बहुत कम आता है विवाह विच्छेद से जुड़ा, लेकिन विवाह किसे कहते हैं, हिंदू विवाह किसे कहते हैं, विवाह के उद्देश्य बताइए, ठीक है। ये सब चीज़ें क्वेश्चन आएंगे, लेकिन ये विच्छेद वाला बहुत कम आता है, तो फिर आएगा तलाक वाला, ठीक है। तो उत्तर लिखना है कि व्यभिचार यदि पति या पत्नी, ठीक है, यदि पति या पत्नी में कोई भी किसी अन्य व्यक्ति से विवाहेतर संबंध स्थापित करता है तो इसे विवाह विच्छेद का आधार माना जाता है। क्रूरता, पति या पत्नी को उसके साथी द्वारा शारीरिक, यौनिक या मानसिक रूप से प्रताड़ित किया जाता है तो क्रूरता के तहत इसे विवाह विच्छेद का आधार माना जाता है। तो इस प्रकार लिखेंगे बेसिक परिचय, हालांकि क्वेश्चन बहुत कम आता है। अगला है कि तलाक किसे कहते हैं, कॉमन क्वेश्चन है जो कि आज के ज़माने में बहुत होता भी है। तो इस्लाम में तलाक एक प्रक्रिया है जिसमें निकाह की शर्तों को मानने वाले दंपति अलग होते हैं। तलाक होने के बाद वे एक दूसरे के पति पत्नी नहीं रह जाते। मतलब तलाक होने के बाद तो आप लोग मानो कि भैया कानूनी तौर पे, और पहले तो तलाक ऐसे ही मतलब कि समाज में बहुत बुजुर्गों के साथ या फिर मुखिया जो होते थे उनके सामने हो जाता था कि भैया आप अलग रहिए, आप अलग रहिए, अगर नहीं पढ़ रहा तो अब तो अब तो लिखा पढ़ी के कार्यवाही के ज़रिए होता है, मतलब कि लिखे पढ़े के ज़रिए होता है, आपको स्टाम्प दिया जाता है, उस पर आपको बाकायदा साइन करना पड़ता है, ठीक है, कि हमारा अब इन पे कोई भी संबंध नहीं है। और तलाक इस प्रकार होता है, उस मतलब कानूनी कार्यवाही के तौर पे होता ताकि आप बाद में कुछ भी अपना क्वेश्चन ना कर सके या फिर अपना कोई भी ए, प्रश्न जो है उसको तो आप खड़ा नहीं कर सकते, साथ साथ में कोई डिमांड नहीं कर सकते कि नहीं ये चीज़ हमको चाहिए, या फिर आप लोग कैसे, या फिर बहुत लोग कहते हैं कि नहीं हम फिर से रहना चाहेंगे, एक दो साल तलाक जब बीत जाते तो कुल मिला के तलाक ऐसा ही चीज़ है जो एक पति पत्नी होती है, उनकी शादी होती है, शादी होने के बाद जब किसी भी कारणावश पति पत्नी अलग होना चाहते हैं, ठीक है, कि हमारा विवाह तो हो गया लेकिन हम एक साथ नहीं रहना चाहते, ये अपने घर में रहे, अपना जीवन अलग व्यतीत करें, अपना जीवन अलग व्यतीत करना चाहते, तो वो प्रोसेस कहलाता है तलाक, ठीक है। तो वो तलाक का आ, सहारा लेते हैं और अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। हालांकि आप सभी जानते होंगे लेकिन मैंने बेसिक परिचय दे दिया। अगला है कि भारत में वृद्धजनों की प्रमुख समस्याएं, यानी कि जो बुढ़ापा लोग हैं, ठीक है, जो एजेड लोग हैं, यानी कि करीब करीब साठ से ऊपर, उनकी प्रमुख समस्याएं हैं जो कि लिखने के लिए आ सकता है कि वृद्ध जो लोग हैं उनकी समस्याएं बताइए। तो शारीरिक दुर्बलता आयु बढ़ने के साथ व्यक्ति का शरीर शिथिल होने लगता है, मतलब कि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी वैसे ही मान लीजिए साठ के ऊपर तो ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, तो आपका शरीर दुबला पतला होना जाएगा क्योंकि आपकी उम्र बढ़ रही है। और जब आप दुबले पतले हो जाएंगे तो आपको बहुत सारी समस्याएं आएंगी बॉडी से संबंधित, कहीं पर कभी क्या पेन करेगा, कभी क्या पेन करेगा, तो एक तरीके से बहुत ही क्रिटिकल लाइफ हो जाती है आफ्टर सिक्सटी ईयर्स।
यानी कि साठ साल के बाद। अगर आप पहले से अच्छे हेल्थ हैं, अगर आपने अपने बचपन में या फिर यंग थे तो अपने हेल्थ का ख्याल किया तो साठ में कोई दिक्कत नहीं आती, फिर जब ज़्यादा एजड होंगे तभी समस्या आएंगी। अगली जो समस्या है मानसिक रोग, अस्वस्थता, शारीरिक क्षीणता व मानसिक रोग बहुत कुछ साथ साथ चलते हैं। तो भैया जब बुढ़ापा हो जाता है तो बहुत सारी बीमारियां भी घर बना लेती हैं आपके शरीर में, कभी कोई बीमारी, कभी कहाँ पेन, कभी कहाँ पेन। और तीन नंबर पे आप लोग लिखेंगे, तीन नंबर जो वृद्धों की समस्या है यानी कि बुढ़ापे को अकेलेपन की समस्या, मतलब कि वो अपने आप को अकेलापन समझते रखते हैं कि हमारे आगे पीछे है नहीं, क्योंकि आप लोग जब बुढ़ापा हो जाता है कोई तो देखते होंगे अकेले बैठे रहते हैं, उनसे कोई बात करने वाला नहीं है, उनसे कोई कहीं ले जाने वाला नहीं है, तो ये बहुत बड़ी समस्या ये भी है। आर्थिक असुरक्षा की स्थिति, मतलब कि फाइनेंशियल रूप से स्ट्रोंग जो रहते भाई, जब यंग रहते तो स्ट्रोंग रहते हैं, जब बुढ़ापा आ जाता है तो कोई पैसे का सहारा रहता नहीं है, तो कोई पैसा देता नहीं, तो एक तरीके से बोल सकते हैं आर्थिक असुरक्षा की स्थिति भी आ जाती है, रुपये पैसे भी नहीं रह जाते जितना होना चाहिए। अगली जो समस्या है संयुक्त परिवार के अभाव की समस्या, मतलब कि बहुत लोग ऐसे भी हैं जो जब आपके माँ बाप या फिर आपके जो दादा दादी हैं जब एजेड हो जाते हैं तो लोग उनको क्या करते हैं, अलग कर देते हैं कि आप अपना अलग रहिए, हम अपना अलग जिएंगे, अपनी लाइफ अलग व्यतीत करेंगे। उनको एक घर में कोना दे देते हैं। फिर बहुत लोग करते क्या है, उनको वृद्धा आश्रम में छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी समस्या है। तो उनको संयुक्त परिवार का जो सुख है या फिर फैमिली में रहने का जो आ, फील होता है वो नहीं मिल पाता है, ठीक है। तो ये भी बहुत बड़ी समस्या। उचित देखभाल की समस्या, क्योंकि भाई अच्छे से कोई केयर नहीं कर पाता। मनोरंजन की समस्या, यानी कि कुछ भी अगर वो देखना चाह रहे हैं, कहीं भी जाना चाह रहे हैं, तो ये सब चीज़ें बहुत बड़ी समस्या हैं वृद्धों की, जो कि उम्र जब हो जाती है तो ऑटोमेटिक लगभग लगभग सभी फैमिली में आना शुरू हो जाती हैं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे। विकास की अवधारणाएं बताइए। क्वेश्चन आ सकता है कि विकास की अवधारणाएं बताइए या फिर विकास की विशेषताएं लिखिए, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। तो उत्तर लिखेंगे, पहली जो विशेषता है वो निरंतर प्रक्रिया, विकास एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। तो निरंतर प्रक्रिया मतलब कि हमेशा चलने वाली एक प्रक्रिया है जिसका नाम है विकास। विकास आप चाहे अपनी फैमिली से ले सकते हैं, किसी भी चीज़ पे ले सकते हैं, फिर आप गवर्नमेंट को नज़रिए से भी देख सकते हैं। आज के आप लोग दस मतलब कि आज के भी पचास साल पहले कहीं बाइक किसी के पास नहीं थी, साइकिल भी नहीं थी, मतलब साइकिल थी लेकिन लिमिटेड ही थी। धीरे धीरे अब लोग देखिए हर घर में कार हो गई, लगभग लगभग सभी घर में है, अभी भी कम घर हैं लेकिन बाइक तो हर घर में हो गई, ठीक है। हर घर में स्मार्टफोन हो गया, पहले स्मार्टफोन हुआ करते थे, नहीं होता, पहले पहले धीरे धीरे कीपैड आया, फिर स्मार्टफोन आया। तो इसी तरह निरंतर विकास होता जा रहा है और आज लोग आप लोग देखते हैं कि ज़माना कहाँ पे कहाँ पहुँच गया है। हर चीज़ में हर चीज़ में क्रांति आई है, वो चाहे आपका आ, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक फील्ड हो या फिर ऑटोमोबाइल्स का फील्ड हो या फिर आप कह सकते हैं एजुकेशन का फील्ड हो। आज के कुछ साल पहले आप लोग ऑनलाइन वीडियो देख ही नहीं पाते थे, मतलब कि पढ़ाई नहीं कर सकते थे, बुक का सहारा लेना पड़ता था। अब आजकल बुक कम हो गए, लोग ऑनलाइन ही पढ़ना चाहते हैं, ऑनलाइन ही पढ़ते हैं, तो ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। अगला है सहज क्रिया यानी कि इजी प्रोसेस। अभियान वाटसन का कहना है कि सभी बालक जन्म के समय समान होते हैं। जब जन्म होता है किसी भी बच्चे का तो समान रहते हैं, ये तो भाई सभी को पता है। लेकिन उसके बाद वो जिस हिसाब से माहौल पाएगा बच्चा वो उसी में ढल जाता है। अच्छा माहौल है तो अच्छे माहौल में ढलेगा, बुरा माहौल मिलेगा तो बुरे माहौल में ढलेगा। ओके, के बाद अगला लिखेंगे व्यापक अर्थ वृद्धि की तुलना में विकास अधिक व्यापक है। और अगला है आंतरिक प्रक्रिया, निश्चित क्रम, ठीक है। ये कुछ प्रमुख विकास की विशेषताएं हैं, मात्रात्मक एवं गुणात्मक, पूर्व सूचियाँ, जो भी आपको बेटर लगे, जो भी आपको समझ में आए, चार कम से कम विशेषताएं तैयार कर लीजिएगा। चार तो लिखने के लिए आता ही आता है, ठीक है, हमेशा नहीं आता लेकिन ज़्यादातर परीक्षाओं में आया है, तो थोड़ा पढ़ लेंगे तो बेटर रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न है आतंकवाद क्या है, ठीक है। आतंकवाद शब्द तो आपने सुना ही होगा, चलिए इसके बारे में जानते हैं। ये प्रश्न कई बार आ चुका परीक्षा में। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि अमेरिका के प्रतिरक्षा विभाग में आतंकवाद को परिभाषित करते हुए यह स्पष्ट किया गया कि सरकार या समाज के खिलाफ गैर कानूनी बल प्रयोग करना, ऐसा न करके केवल धमकी देना ही आतंकवाद है। मतलब कि कोई गैर कानूनी कार्य करना प्लस धमकी देना, ठीक है, ये एक गलत कार्य है जिसको आतंकवाद के नाम से भी जाना जाता है। और आतंकवाद का मतलब यह होगा कि अपने देश से गद्दारी करना, ये भी बहुत बड़ा मतलब होता है। तो इसका मतलब हुआ ये हुआ कि आतंकवाद में धमकी का प्रयोग खुले तौर पर किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय विधि ने भी आतंकवाद को परिभाषित किया है, मतलब कि खुले तौर पर कि हम देश को उड़ा देंगे, हम मंत्री को या फिर इस प्राइम मिनिस्टर को हम या फिर चीफ मिनिस्टर को या फिर किसी भी राज्यपाल को उड़ा मार देंगे, धमकी, ठीक है, इस तरह की धमकी दी जाती है, तो उसको हम आतंकवाद बोलते हैं कि आतंकवादियों ने धमकी दी। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे, ठीक है। पुनर्वास की परिभाषा, ये क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा, हालांकि बहुत कम आता है, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि मानव संसाधन विकास से आपका क्या तात्पर्य है, तो ध्यान से सुनेंगे। मानव विकास, मानव संसाधन विकास एक संरचना है। क्वेश्चन ऐसे ही आएगा कि मानव संसाधन संसाधन विकास के बारे में बताइए, तो उत्तर लिखेंगे कि मानव संसाधन विकास एक संरचना है जो संगठन के या राष्ट्र के लक्ष्यों को संतोषजनक ढंग से पूरा करने के साथ व्यक्ति विशेष के विकास की अनुमति देता है। मतलब कि कोई कार्य है, कोई लक्ष्य है देश का, ठीक है, उसको पूरा करने में एकदम लीगली, आराम से, सीधे तरीके से, ठीक है, संतोषजनक ढंग से पूरा करने का प्रयास करता है, करने में अपना योगदान देता है और साथ साथ में जो व्यक्ति होते हैं उनका जो विकास हो सके उसके लिए भी अनुमति देता है। व्यक्ति के विकास से व्यक्ति विशेष तथा संगठन दोनों या राष्ट्र और उसके नागरिकों को लाभ होगा, यानी इससे देश का भी लाभ होगा और जो देश में रहने वाले नागरिक हैं उस उनका भी लाभ हुआ होगा, ठीक है। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे मानव संसाधन विकास के बारे में। अगला कि बेरोजगारी की परिभाषा व प्रकार बताइए। तो बेरोजगारी शब्द से आप सभी परिचित होंगे, कोई अननोन नहीं है, क्योंकि बेरोजगारी को इंग्लिश में ठीक है अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि जब कोई व्यक्ति किसी भी कार्य को करने की पूर्ण क्षमता व योग्यता रखता हो तथा कार्य करने का इच्छुक भी हो किंतु उसे कोई कार्य ना मिले तो इसको हम बेरोजगारी कहेंगे। कहने का मतलब है कि कोई भी कार्य है, ठीक है, उसको करने के लिए कोई भी व्यक्ति, कोई भी इंसान, कोई भी महिला, कोई भी पुरुष जो है उस कार्य को कर सकता है। उसके पास टैलेंट भी है, योग्यता भी है, बट कार्य करने मतलब कि और साथ साथ में कार्य करने का वो इच्छुक हो, पर बट उसे कार्य ना मिल रहा हो, वो काम के तलाश में हो, ठीक है, और उसको काम ना मिल रहा हो, कहीं पर सीट हो वो लिमिटेड ही हो, तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे बेरोजगारी कहेंगे, ठीक है। आपके पास क्वालिटी है, आप टैलेंटेड हैं, आपके पास अच्छी काफ़ी एजुकेशन है और आप काम ढूंढ रहे हैं, आपको काम नहीं मिल रहा है या फिर कहीं पर है भी तो वहाँ पर सीटें फुल हो जा रही हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, बेरोजगारी मिलेंगे, ठीक है, बेरोजगारी कहेंगे। ओके, तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे बेरोजगारी के बारे में। अगला है कि भारत में अपराधी के कारण बताइए, भारत में अपराध के कारण बताइए, भारत में अपराध क्यों होते हैं, ठीक है। तो पहला जो है वो है कमज़ोर कानून व्यवस्था भारत में अपराध का मुख्य कारण है। पुलिस प्रशासन व कानून व्यवस्था की शिथिलता, मतलब कि अगर कानून या फिर पुलिस जो डिपार्टमेंट है वो एक्टिव नहीं होगा, वो सख्त सख्त अगर कोई कार्यवाही नहीं करता, कोई जो लीगली एक्शन है अगर नहीं लेगा, तो इससे क्या होगा, अपराध बढ़ेगा। हर इंसान कोई भी करने के लिए अचानक से उसके अंदर माइंड में थॉट आ जाएगा कि हाँ भाई हम इसे कर सकते हैं, होगा क्या, कुछ नहीं होगा, इसको हम मार सकते हैं, इसका कत्ल कर सकते हैं, हम बीच रोड पे बाइक चला सकते हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर वो ये सब करने में सक्षम हो जाएगा, ठीक है, तो वो अन्य भी कोई कार्य है वो भी करेगा, चाहे वो लीगल हो चाहे इलीगल हो, ठीक है। तो उससे क्या होगा, अपराधी तो बढ़ेगा अगर एक्शन नहीं लेंगे, ठीक, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो। तो इसका मुख्य कारण ये भी है कानून व्यवस्था और पुलिस, ठीक है। दूसरा कोई मतलब कि इसी में कारण है बेरोजगारी। भारत में तेज़ी से बढ़ती जनसंख्या के कारण बेरोजगारी की समस्या का उदय हुआ, जिसके कारण अपराधों की संख्या में वृद्धि हुई। मतलब कि बेरोजगारी भारत में तेज़ी से बढ़ी, मतलब कि जनसंख्या हो वो ज़्यादा तेज़ से बढ़ रही है और बेरोजगारी वो भी तेज़ से बढ़ रही है। भाई जनसंख्या ज़्यादा होगी तो कम कम ही लोगों को नौकरी मिलेगी, कम ही लोगों को नौकरी मिलेगी तो बाकी के जो बचेंगे वो कहीं ना कहीं गलत कदम उठाएंगे, ठीक है, गलत कदम उठाएंगे क्योंकि उससे उनको कम समय में ज़्यादा इनकम होगी, ठीक है, तो वो वही ऑप्शन या फिर वही काम करना पसंद करेंगे जिनको बिना किसी मतलब कि इन्वेस्टमेंट के या फिर बिना किसी कहीं पर आ, आ, कुछ पढ़ाई लिखाई किए अगर उनको कोई गलत काम करने के लिए कोई पैसा दे रहा है तो वो आसानी से करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होगा, अपराध बढ़ेगा। वही यहाँ पर बताया गया बेरोजगारी भारत में तेज़ी से बढ़ती जनसंख्या के कारण बेरोजगारी की समस्या का उदय हुआ, जिसके कारण जो है अपराध की संख्या में वृद्धि हुई है, ठीक है। ये बहुत बड़ा कारण है। अगला है लोगों का निजी स्वार्थ, ये भी बहुत बड़ा कारण है। संस्कारों का अभाव, यानी बहुत सारे लोग होते हैं जिनके बाद जिनको मतलब रीति रिवाज के बारे में जानकारी नहीं है, ठीक है, जो हमारे देश के सिस्टम है उनके बारे में जानकारी नहीं, तो ये भी अपराध का कारण है। अगर संस्कार नहीं है, संस्कार का अभाव है, तो वो कोई ना कोई अपराध कर सकता है। तो इस प्रकार लिखेंगे अपराध के बारे में। भ्रष्टाचार के कारण बताइए, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, इसके बारे में भी आपको तैयार कर लेंगे। भ्रष्टाचार के कारण बताइए, भ्रष्टाचार किसे कहते हैं, तो भ्रष्टाचार की परिमाण मतलब कि कारण लिखेंगे, भ्रष्टाचार के कारण बताइए, क्यों, किन किन वजह से लोग भ्रष्टाचार करते हैं। जन जागरूकता का अभाव, यानी कि लोगों को जानकारी नहीं है, हर चीज़ में जागरूक नहीं है, ठीक है, इस वजह से लोग भ्रष्टाचार कर लेते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में अगर आप बैंक में पैसा निकालने जा रहे हैं और बहुत लंबी कतार है, ठीक है, तो वहीं पर कोई दलाल या फिर कोई व्यक्ति आके आपसे बोल सकता है कि आप दस हज़ार रुपये निकालेंगे ना, आप बोलेंगे दस हज़ार निकालना है, और पूछे ऊछे कोई तो बोले दस हज़ार निकालना है, तो आप बोलेंगे हाँ भाई दस हज़ार निकालना है, तो बोलेगा सौ रुपये दिला दो, हम आपका भी तुरंत एक मिनट के अंदर आपको पैसा दस हज़ार दिलवा दे रहे हैं, आगे सब लाइन जो है वो आप लास्ट में खड़े हैं, आप सबसे पहले लग जाएंगे, ठीक है, तो वो आपसे पैसे एक्स्ट्रा लेकर सौ रुपये आपको सबसे पहले खड़ा कर देगा, वो कहीं ना कहीं आपके बैंक से जुड़ा होगा, कोई दलाल होगा, तो आपको जानकारी नहीं हो तो आपसे ठग करके आपसे सौ रुपये लेकर आपको पैसा देकर आप काम करा देगा आपका। तो ये भ्रष्टाचार के अंतर्गत आता है। नैतिक मूल्यों का पतन, बढ़ती उपभोक्तावादी संस्कृति एवं भौतिकवाद, अधिक जनसंख्या, समाज में व्याप्त विभिन्न कुरीतियाँ, सामाजिक स्वीकार्यता, तो ये सब प्रमुख भ्रष्टाचार के कारण है जिनके बारे में आपको तैयार कर लेना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार रिपीट भी हो चुका है। अगला साइबर अपराध, ये भी बहुत बड़ा कारण है। साइबर अपराध का सिंपल सा मतलब है जो भी ऑनलाइन धोखाधड़ी होती है कंप्यूटर के माध्यम से, मोबाइल के माध्यम से, ठीक है, या फिर नेटवर्क के माध्यम से, उसको हम साइबर अपराध कहेंगे। तो साइबर अपराध एक ऐसा अपराध है जो कंप्यूटर नेटवर्क के माध्यम से किया जाता है। इसमें गतिविधियों की विस्तृत श्रृंखला जैसे कि गैर गैर कानूनी रूप से किसी भी या फिर किसी की निजी जानकारी प्राप्त करना, जानकारी मिटा देना, उसका गलत इस्तेमाल करना, उसमें फिर बदलाव करना, ऑनलाइन बैंक खातों से पैसे चुरा लेना, ये सब आता है साइबर अपराध के अंतर्गत, यानी कि साइबर क्राइम के अंतर्गत ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न हो सकता है भ्रष्टाचार की परिभाषा। तो भ्रष्टाचार के बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। भ्रष्ट यानी कि बुरा, भ्रष्ट का मतलब हो गया बुरा या फिर बिगड़ा हुआ, तथा आचार का मतलब हो गया आचरण, अर्थात भ्रष्टाचार का शाब्दिक अर्थ है वह आचरण जो किसी भी प्रकार के अनैतिक और अनुचित हो, उसको हम भ्रष्टाचार कहेंगे। तो इस प्रकार इन प्रश्नों का उत्तर तैयार कर लेंगे। बाकी ये पूरी की पूरी पीडीएफ है जो महासंग्राम पीडीएफ है, इसको हम टेली व्हाट्सएप पे डाल देंगे तो आप वहाँ से प्राप्त कर लीजिएगा। टेली व्हाट्सएप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो वहाँ पे ज्वाइन होकर आप हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें इस सब्जेक्ट का, इस सेमेस्टर का महासंग्राम पीडीएफ चाहिए तो हम आपको सेंड कर देंगे, तो आप तैयारी कर लीजिएगा। जो स्टूडेंट मैसेज करेंगे उन्हीं को पीडीएफ मिलेगी, अदरवाइज किसी को भी नहीं मिलेगी। ये आपका अपना ही चैनल success2u है, तो इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।